हेलो असलाम अरेकम वेलकम टे सभी अस फ्लेवर्स जो भी मेरे चैनल पर नहें हैं प्लीज आग लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और हम लोग यहां आज बना रहे हैं फिमामी सेवाइं बहुत टीस्टी यह बहुत यमी बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी है और यह इत स् कप तो इसको आप अराम से सौटे कर लीजिए फो थर्टी सेकंड्स तो वन मिनिट हलका सा बदामी कलर जब तक नहीं है तब तक आप इसको फ्राइब करिए यह देखिए यहां बदामी कलर आ गया है अब इसको निकाल कर मैं यहां डारी हूं ड्राइड देर्स छुआड़ पिश्टा किश्मिश आप अपने हिसाब से अब डालिए और यहां पर ड्राइफरूट की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम और ज्यादा कर सकते हैं यह देखिए मैंने यहां लाश में किश्मिश डाल रही हूं रेजिंस इसको आप अच्छे से फ्राइब कर कु हैं कि अच्छी फ्राइब फ्राइब में अच्छी खुश्बों आजाए सारे रोच बहुत अच्छी खुश्बों आ दिया ही सारी घर में तो इसी तरह पर ड्राइफरूट्स फ्राइफर करके निकाल के लिए और फिर वक्रूइ अग्वरा है ईलाइजी है और क्लवश इसको आप डालिए इसके बाद after 30 seconds आपको यहाँ पर डालना है शुगर मैं यहाँ शुगर ले रही हूँ 600 ग्राम्स और मैं सेवी लिया था मैंने 200 ग्राम्स जब आप सेवी 200 ग्राम्स ले रहे हैं तो आपको शुगर यहाँ पर 600 ग्राम्स लेनी होती है तो शुगर मैंने डाला है और 800 एमेल ओफ वाटर मैं डाल कर इसको अराम से मैं 15 मिनिट तक इसको बॉइल करने रख दिया था आप देखिए इस तरीके से एक चाशनी यह सिंगल सिंगल स्ट्रिंग आनी चाहिए एक तार की चाशनी जिसको बोलते हैं वैसा आना चाहिए जब तक यह शुगर सिर्फ हमारा थोड़ा सा थिक हो जाएगा तब आप यहाँ पर सारे ड्राइफ फ्रूट्स यहाँ डाल दीजिए जो भी हमने फ्राइ करके रखा था यह देखिए इसके बाद यहाँ पर डालिए मिल्क मिल्क यहाँ पर एक कंप्लीट ऑप्शनल है अगर आपको क्रीमी कंसिस्टेंसी चाहिए तो आप यहाँ पर 50 ml मिल्क डाल सकते हैं नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं यहाँ पर जाएगा सैफरन मिल्क और यहाँ पर सैफरन के साथ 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 आप हलका सा दो पिंच सैफरन कलर भी डाल दीजे ताकि बहुत अच्छा कलर आए से महीं का इसको आप डालके 5 मिनिट तक आप इसी तरह ड्राइफरूट के साथ पकाएए ताकि ड्राइफरूट भी थोड़े से सॉफ्ट हो जाए हमारे 5 मिनिट मीडियम फिलेम पर आप इसी तरह आप पकाएए सैफरन कलर, मिल्क, शुगर भी अच्छी से मिल्ट हो जाएगी इसी तरह आपको पकाना है इसके बाद आपको सारे ड्राइफरूट डाल देनी है इसके बाद यहाँ पर जाएगा 200 ग्राम्स ओफ सेमी यह सेमी है इसको आप डाल दीजिए हलकी आंच पर रखिए एकदम से मीडियम फिलेम पर आप इसको रखकर आप not more than 5 मिनिट आप इसको पकाना है इसके बाद जब तक 5 मिनिट के बाद आपको यहाँ पर खोवा डालना है मावा यह देखेंगे मीडियम फिलेम पर ही आपको रखकर पकाना है पांच मिनिट से जादा आप सेमी नहीं पकाना है यहाँ पर मैं यहाँ पर डाल रहे हैं 50 ग्राम फिलेम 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 फि उसे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है बहुत ही जादा रिच फ्लेवर आता है और जिसके पास यहां पर खोया या मावा नहीं मिलता है तो आप कंडेंस मिल्क मेट भी यूज़ कर सकते हाफ टेन यह देखें मेरे यहां पर आलमोस सेवी रेडी हो रही थी यहाप ठिकनस आप देख लीज़े जब आप स्टव आफ करेंगे तो मेक शूर की शुगर सिरफ थोड़ा सा बाखी रहे लिक्वीडी थोड़ा सा कंसिस्टेंसी रहे क्योंकि यह जब थंडी हो जाती है सेवी तो सा पर स्टव आफ करके आप इसको ढखकर रख दीजिए आफटर फिफ्टीन मिनिर्स जितनी आपका सुगर सिरफ रहता है वो सारा यह सेवी सोक कर लेती है और उसके बाद यह बहुत ही जबर्दस सेवी बनती है बहुत ही हमें बहुत जबर्दस बनती है आप लोग भी ट्रा थैंक्स पर वाचिंग थैंक्यू अलाव थैंक्यू थैंक्यू बबाए